हेलो एवरीवन, मैं अंकुर बाबेले आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल Magnet Brains Hindi पर। Magnet Brains Hindi एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जो हिंदी माध्यम की कक्षा सातवीं से लेकर बारहवीं तक का संपूर्ण पाठ्यक्रम, यानी कि हर एक चैप्टर, यहां ऐसा नहीं होगा कि आपको दो चैप्टर पढ़ा दिए तो हर एक चैप्टर आपको यहां पर क्या होगा, बिल्कुल निःशुल्क में उपलब्ध कराया जाएगा, वो भी बेस्ट कंटेंट और बेस्ट फैकल्टीज के साथ। तो बात करेंगे कि इस वीडियो के अंदर हम क्या पढ़ने वाले हैं, हमारा टॉपिक क्या होगा। तो आप देख रहे होंगे काफी बड़ा सा टॉपिक हमें लग रहा है। क्या है टॉपिक? क्या उसी भूमि से अधिक पैदावार करने का कोई तरीका है? तो उसी भूमि का मतलब क्या है? तो इसके पिछले वीडियो में आपने भूमि स्थिर है इस टाइप का एक कॉन्सेप्ट हमने देखा हुआ था, आपको याद होगा कि हमने भूमि स्थिर है ऐसा कुछ पढ़ा हुआ था। अब स्थिर का मतलब क्या है? ऐसा तो कभी होगा नहीं ना कि आप जमीन को बढ़ा लेंगे। मान लीजिए कि आपका मकान है बीस बाई पचास का और उसमें मान लीजिए पांच लोग रहते हैं और अब पांच लोग और आ गए आपके मेहमान, तो आप क्या करेंगे? बोले मकान को बढ़ा करके रोड तक ले आओ, फिर पांच और आ गए तो बोले रोड तक सामने वाले के मकान में घुसा दो। ऐसा कर पाएंगे नहीं। वही जमीन जो है वो फिक्स है। अब आपको उसका कुछ तरीका निकालना पड़ेगा कि मैक्सिमम लोग कैसे रह पाए। तो आपने एक छत डाली, फिर दूसरी छत डाली, फिर तीसरी छत डाली, कमरे बना देंगे ताकि ज्यादा लोग रुक पाए। तो ऐसा ही जो खेती की जमीन है वो भी फिक्स है, उसको आप बढ़ा नहीं सकते, है ना। वो आप ऐसा नहीं कर सकते कि भाई खेती के लिए आप बहुत बड़ी कर दें। हाँ, जमीन घट जाती है, घट ऐसे आती है कि उस पर कोई फैक्ट्री आ गई खेती वाली पर तो वो घट हो गई, घट गई। तो उतनी जमीन पर हम कैसे अधिक पैदावार लें, ये जरूरी है। क्यों जरूरी है? क्योंकि अब जनसंख्या तो बढ़ रही है ना, तो सबका पेट भरना पड़ेगा, सबका पेट पालना पड़ेगा, और वो पेट कैसे पलेगा? खेती के उत्पाद से, यानी कि अनाज और गेहूं से। तो एक तरीका कुछ निकालना पड़ेगा, उसी तरीके के बारे में हम बात करेंगे कि ज्यादा पैदावार कैसे लेंगे। जो टॉपिक के बारे में हमने डिस्कस किया है ये class 9th के अर्थशास्त्र के चैप्टर नंबर एक यानी कि पालमपुर के गांव की कहानी का चैप्टर है। जो हमारी कहानी चल रही थी ना पालमपुर गांव की कहानी, उसका एक चैप्टर, उसका एक टॉपिक है जो हम आज यहां कवर करने वाले हैं। तो टॉपिक से क्लियर है ना आपको कि क्या हम बात करने वाले हैं, कि इसमें कोई डाउट है टॉपिक के नाम से? यहां से क्लियर है ना? चले आगे टॉपिक में अंदर चले। चलिए अब हम बात करेंगे कि जैसे हमने पालमपुर के बारे में देखा था, पालमपुर के बारे में पढ़ा था कि पालमपुर एक ऐसा गांव है जिसकी कनेक्टिविटी ठीक है, आसपास के गांव के साथ, आसपास के कस्बों के साथ भी कनेक्ट है। हमने देखा था कि यहां पर कैसे लोग रह रहे हैं। हमने लगभग देखे थे पालमपुर में साढ़े चार सौ परिवार के आसपास हैं। साढ़े चार सौ परिवार में हमने जातिगत विवरण भी देखा हुआ था। हमने देखा था कि यहाँ पर लोग कुछ दूसरे काम भी करते हैं, है ना, ये भी हम जानते थे, खेती भी कर रहे हैं, कुछ और भी कर रहे हैं। सत्तर पचहत्तर परसेंट लोग खेती कर रहे थे और इसके अलावा कुछ दूसरे काम भी हो रहे थे। ये सारी बातें हम जानते थे। और इतना सब कुछ जानने के बाद हमारे दिमाग में एक चीज आती है जो हमने अभी तक पढ़ा है, तो उससे हमारे दिमाग में एक चीज सेट होती है कि इस प्रकार की व्यवस्थाओं वाला, जैसे हमने देखा था कि नल भी है वहां पर, लाइट भी है, सिंचाई भी होती है, ट्यूबवेल से सिंचाई होती है, ये सारी बातें हमने देखी थी। ये सारी बातें जानने के बाद हमारे दिमाग में एक बात आती है, वो बात यह है कि ये गांव कौन से राज्य का होना चाहिए।
इन व्यवस्थाओं के साथ हमको ये लगता है कि ये राज्य शायद उत्तर प्रदेश का होगा और उत्तर प्रदेश में भी हमें क्या लगा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश का होगा। अब ये नक्शा आप देखेंगे तो इसमें घबराना नहीं है, ये कि जम्मू और कश्मीर लिखा है तो ये मराठी नक्शा है, मराठी भाषा का नक्शा है, तो घबराना नहीं आप, है ना। ये लिया इसलिए गया, थोड़ी थोड़ी से आपको दूसरा टच भी मिलता रहा है, मराठी, बिहारी, सब टच आपको थोड़ी थोड़ी मिलता है, क्योंकि और हम क्या है, भारत के वासी है, हमें सबके बारे में जानना चाहिए, इसलिए आपको थोड़ी सा टच दिया। अब आपको तो चित्र से मतलब है, ये है उत्तर प्रदेश, है ना, ये उत्तर प्रदेश है। तो उत्तर प्रदेश के गांव की बात कर रहे हैं और उत्तर प्रदेश पर भी गांव कौन सा कह रहे हैं कि पश्चिमी मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश होना चाहिए। पश्चिमी का मतलब क्या होगा, ये ऊपर वाला उत्तरी हो गया, नीचे वाला दक्षिणी हो गया, ये पूर्व हो गया और ये पश्चिम हो गया। मतलब ये वाला उत्तर प्रदेश जो होगा, यहां पर कहीं गांव होगा, इसको आप क्या कहेंगे, ये पश्चिमी उत्तर प्रदेश कहलाएगा। क्लियर बात? तो यहां का कहीं गांव लग रहा है कि यहां का कोई गांव होना चाहिए। पालमपुर में समस्त भूमि पर खेती की जाती है, मतलब पालमपुर में समस्त भूमि का मतलब क्या है, जो खेती लायक भूमि है उस पर सब पर खेती की जा रही है। मतलब यह कहें कि बेकार भूमि कोई नहीं है, बंजर भूमि कोई नहीं है, पड़ी हुई भूमि कोई नहीं है। वहां पर जमीन, मतलब आपको समझ में आ रहा है कि हर एक जमीन अच्छी है जिस पर खेती हम कर सकते हैं। देखिए जमीनें क्या है, दो तीन प्रकार की होती हैं। गांव में अगर आप रहे हैं तो अब गांव की जमीन के बारे में अगर हम जिक्र करें, अगर देखें कि गांव की जमीन के बारे में, तो आप जानते हैं कि गांव में जो जमीन होती है जिसको आप क्या कहते हैं, खेत के लिए उपयोग करते हैं, तो ये जमीन कृषि कार्य से भी उपयोग हो जाती है जिस पर आप खेती कर लेंगे। कुछ बंजर पड़ी होगी जिस पर आप खेती नहीं कर पाएंगे, कुछ परती पड़ी होगी जो दो चार पांच साल में है ना, और कुछ वो पड़ा होगा जिसको आप क्या कहेंगे, गोचर, इस पर जानवर चराने के लिए होती है। परती कभी दो पांच साल में एक बार उस पर बुवाई कर दी। बंजर मतलब जिस पर पैदावार नहीं होती है, और कृषि योग्य भूमि मतलब जिस पर खेती करते हैं। तो पालमपुर का मतलब क्या है कि पालमपुर में हम बात ये कर रहे हैं कि ना तो वहां बंजर है, है ना, ना तो वहां पर बंजर भूमि है, ना वहां पर परती भूमि है, ना गोचर भूमि है। जितनी भूमि है वो सब कृषि योग्य भूमि है। हर एक भूमि के ऊपर, हर एक चीज के ऊपर क्या करते हैं, खेती कर पाते हैं, हर एक चीज के ऊपर खेती कर रहे हैं। क्लियर? तो कोई भी बेकार भूमि नहीं है, कोई भी बंजर भूमि नहीं है, कोई भी खराब भूमि नहीं है, हर एक चीज पर हम खेती कर पा रहे हैं। क्लियर? बरसात के मौसम में, है ना, बरसात के मौसम में चूंकि ये वाली जो फसल लगाते हैं खरीफ, है ना, खरीफ में किसान ज्वार और बाजरा उगाते हैं जो चारे के चारे के लिए प्रयोग होता है। रबी में गेहूं उगाया जाता है और बीच बीच में आलू भी उगा लेते हैं, साथ में अक्टूबर से दिसंबर के बीच में आलू भी उगा लिया जाता है, इसी बीच में आलू की खेती कर लेते हैं। चलो अब ये बात आ गई तो आप देखें कि जो खेती होती है, जो कृषि है, वो आपको दो तीन प्रकार की मिलेगी। कैसी तीन फसलों पर हम जिक्र कर लेते हैं, कौन कौन सी मिलेगी। सबसे पहले फसल की बात करें हम कि खरीफ, सॉरी खरीफ ना लिखते हैं, मैं आपको बताऊं, यहां लिखता हूं मैं रबी और यहां लिखता हूं मैं खरीफ। क्योंकि आपने पिछले अध्याय में पढ़ लिया होगा इस फसल के बारे में। रबी का मतलब क्या है, ठंडी में बोई जाने वाली फसल।
ठंडी में बोई जाने वाली फसल। समझ में आई बात? अब ठंडी में बोई जाने वाली का मतलब क्या, कब बोएंगे? तो आप देखते होंगे सितंबर अक्टूबर से इसकी बुवाई स्टार्ट हो जाती है, है ना, ये बुवाई का टाइम है। और फिर इसके बाद कब काट लेंगे? दिसंबर, सितंबर अक्टूबर के लिए, अक्टूबर नवंबर में बुवाई कर देंगे और मार्च अप्रैल में कटाई कर देंगे। तो आप देख पा रहे हैं मार्च अप्रैल तक कटाई हो पा रही है। अब आती है बात करते हैं खरीफ, सॉरी, अब बात करते हैं खरीफ की फसल के बारे में। तो खरीफ का मतलब क्या है? मॉनसून के साथ, है ना, मॉनसून के साथ उगाई जाने वाली फसल। मॉनसून के साथ मतलब क्या है? तो भाई मॉनसून कब आ जाता है? तो आपको पता कब आता है मॉनसून। तो मॉनसून जो होता है वो कब आ जाता है, यहां लिख देता हूं मैं, मतलब जुलाई आ जाता है ना, जुलाई में वर्षा होती कि नहीं, जुलाई अगस्त में जिसकी हम बुवाई कर देते हैं और कटाई कब कर देते हैं, ये वाली फसल आने के पहले। तो जुलाई अगस्त में बुवाई कर देंगे, सितंबर अक्टूबर में कटाई कर देंगे, या अक्टूबर नवंबर तक थोड़ी सा वेरिएशन चलता है। अब इसमें देख रहे हैं अप्रैल के बाद का समय खाली है, तो यहां पर एक फसल आएगी जिसको कहते हैं आप जायद की फसल, है ना, क्या कहते हैं? जायद की फसल। ये कब होती है? गर्मी में लगाई जाती है, खासतौर से कब तक? अप्रैल से लेकर जुलाई के बीच में। मतलब अप्रैल से जुलाई भी ना लिखें तो हम क्या लिखते हैं, जून के बीच में। तो इसमें मोस्टली आप देखेंगे सब्जियां लगाते हैं। तो ये तीन प्रकार की फसलें होती हैं। तो यहां पर जो बात की गई है कि पालमपुर में आप देखें कि कुछ खरीफ की फसलें उगा रहे हैं, कुछ रबी की उगा रहे हैं, कुछ आलू वगैरह उगा रहे हैं। तो यहां पर आप देख पा रहे हैं, तो आप देखेंगे कि बरसात के साथ मतलब खरीफ की फसल की बात की जा रही है, तो किसान ज्वार बाजरा उगाते हैं। और ये ज्वार बाजरा का मुख्य उद्देश्य क्या है कि भाई चारे के रूप में इसका प्रयोग करेंगे, जानवरों को खिलाएंगे और जानवर से दूध का उत्पादन लेंगे। रबी के रूप में आप देखें, रबी मतलब ठंडे की जो फसल है उसमें गेहूं को प्रमुख रूप से उगाया जा रहा है। आलू जो इनकी एक अतिरिक्त फसल है जो इनको अतिरिक्त लाभ देकर जाती है, जो अक्टूबर और दिसंबर के बीच में इसकी खेती वो लोग कर लेते हैं, ये इनको अतिरिक्त लाभ देकर जाती है। तो हमने देखा कि यार वहां पर पालमपुर में खेती लगभग दो तीन प्रकार की रबी भी हो रही, खरीफ भी हो रही और एक्स्ट्रा खेती करने की कोशिश भी कर रहे हैं। अब जो गेहूं उत्पादित होता है, उत्पादित गेहूं से परिवार के खाने के लिए, है ना, उत्पादित गेहूं जो हो गया, मान लीजिए अपन उदाहरण लेते हैं, मान लीजिए कि आप, आप पांच लोग का आपका परिवार है, ठीक है, और आपके पास एक 10 एकड़ का खेत है, ठीक है। अब 10 एकड़ के खेत पर आपने की खेती, और खेती की तो आपकी कुछ पैदावार होगी, तो मैंने माना कि आपकी पैदावार गेहूं गेहूं की मान लेता हूं, बाकी ठीक है देखेंगे क्या है। तो गेहूं गेहूं की पैदावार अगर 10 एकड़ है तो 10 एकड़ का माना कि 20-22 बीघा करीब, तो यहां पर आपको लगभग हो गया कितना कि लगभग 200 क्विंटल के आसपास आपका गेहूं हो गया, लगभग 200 क्विंटल, 180 क्विंटल, 150 क्विंटल ऐसा गेहूं हो गया। अब इसमें से कुछ गेहूं हमें खाने के लिए चाहिए, क्योंकि हमें भूख भी लगेगी, हम खाते भी हैं, तो इसमें से मान लीजिए कि हमने साल भर की कुछ व्यवस्था कर ली कि बोले 5 लोग हैं तो करीब 10 क्विंटल तो इसका तो हम रोटी खा जाएंगे, और 10 क्विंटल करीब हमें अपने जानवरों के लिए रखना है, उनको भी हम बीच बीच में आप देखते हैं ना जब चारा डालते हैं तो आटा डालते हैं, तो करीब यहां पर हमने देखा कि 20-25 क्विंटल हमने मान लिया, 25 क्विंटल टोटल, 5 क्विंटल और एक्स्ट्रा ले लिया, ऊपर नीचे लग जाता है, तो 25 क्विंटल तो हमने ये अपने और जानवर की रोटी की व्यवस्था कर ली, जानवर को आटा खिलाएंगे और खुद के लिए। अब इसके अलावा हमें हल्दी, धनिया, मिर्चा, दाल, कपड़े लत्ते ये सब खरीदना है, तो हमने कुछ गेहूं को क्या कर दिया, बेच दिया, कुछ गेहूं बेच दिया। मान लीजिए कि हमने यहां से 60-70 क्विंटल गेहूं बेचा, मतलब 60-70 क्विंटल गेहूं में क्या करेंगे हम, घर की दूसरी जरूरतें पूरी करेंगे। घर की दूसरी जरूरतें जैसे आपको दाल लेनी है, चाय पीते चाय पत्ती खरीदनी है, शक्कर खरीदनी पड़ेगी, हल्दी खरीदनी पड़ेगी, नमक खरीदना पड़ेगा, कपड़ा खरीदना पड़ेगा, चप्पल खरीदनी पड़ेगी, है ना, ऐसी कुछ चीजें खरीदनी पड़ेंगी। तो उस पर आपका 60-70 बच्चे हैं वो स्कूल जाते हैं, उनकी फीस चुकानी पड़ेगी, ट्यूशन फीस देनी पड़ेगी, तो ट्यूशन फीस अब आपको देना नहीं है कोई, अगर ऐसा हो तो बता देना, मैग्नेट ब्रेन सब फ्री पढ़ा रहा है, तो ऐसी कोई आपको आप, आप किसी को नहीं देना। तो हमने आपकी एक आय बढ़वा दी, बढ़वाई कि नहीं? तो अब ये 60-70 क्विंटल का कोई मेहमान आ गया तो चीजें चलती रहती, तो उसके लिए चाहिए। अभी तक किसान आप देखेंगे कि उनके पास क्या हो रहा था एक्स्ट्रा, अगर मान लीजिए कि हमारी पैदावार कुल इतनी हुई होती है कि 100 क्विंटल हुई होती तो हमने अपनी जरूरत पूरी कर पाई, खाने के लिए सामान रख पाए, खाने के अलावा जो हमें दूसरी जरूरतों के लिए उतना काम हो पाया। बचत हुई क्या? कुछ नहीं हुई। बचत क्या होगी कि ये सारा कुछ काट दिया, 25 क्विंटल खाने का, 70 क्विंटल ये, मान लीजिए कि हमने क्या कर दिया, 100 क्विंटल यहां पर गेहूं बचा लिया ना, 100 क्विंटल गेहूं बचा लिया, तो एक्स्ट्रा कितना बचा, 100 क्विंटल। तो इसको क्या करेंगे, बेच देंगे। बेचकर क्या मिलेगा, पैसा मिलेगा। पैसे से क्या होगा, अगली खेती के लिए हम लागत लगा पाएंगे, हमें कर्जा नहीं लेना पड़ेगा। दूसरी चीज की हम बात करें कि हम कुछ नया सोच पाएंगे कि मान लीजिए कि हम अच्छी खेती करना चाहते हैं, कोई मशीन खरीदना है, कोई ट्रैक्टर खरीदना है, तो वो खरीद पाएंगे। तो समझ में आई बात यहां पर क्या हो रहा है कि भाई उत्पादित गेहूं में से परिवार के खाने के लिए रखकर शेष गेहूं किसान क्या कर रहे थे, जो रायगंज है वहां की मंडी में बेच दिया करते थे।
जो शेष गेहूं बचता है अपना खर्चा काटने के बाद, उस गेहूं को क्या कहते हैं? अधिशेष कहलाता है। मतलब जैसे हमें जो खाने के लिए रखना है वो हमने रख लिया खाने के लिए, और उसके अलावा क्या हुआ वो तो उसके अलावा हम बात करेंगे कि भाई जैसे हमने अपनी हल्दी, चावल, दाल, रोटी इनके लिए रख लिया, कपड़ा लत्ता, फीस चुका ली, उसके बाद जो बचा वो क्या हो जाएगा, उसको अधिशेष कहेंगे। क्लियर बात? तो अधिशेष क्या कहलाएगा? तो अधिशेष वाली बात क्लियर हो गई कि अतिरिक्त गेहूं जो बचता है, अतिरिक्त गेहूं या अतिरिक्त उत्पादन, कैसा अतिरिक्त? जरूरतों को पूरा करने के बाद, जरूरतों को पूरा करने के बाद। क्लियर? अब बात करेंगे यहां पर भूमि के एक भाग पर गन्ने की खेती भी करते हैं। गन्ना आप देख पा रहे हैं, ये गन्ना दो प्रकार की चीजें बनाता है, इससे चीनी भी बनती है। चीनी मतलब शक्कर की बात कर रहे हैं, चीनी मतलब फिर वो मत समझ लेना कि चाइना वाली बात कर रहे हैं कुछ, है ना। और इस गन्ने से गुड़ भी बनता है, और इस गन्ने का अपन रस भी पीते हैं, पीते कि नहीं पीते? आजकल तो डिब्बों में पैक होकर भी आने लगा है इसका रस। तो चीनी बनती है और गुड़ बनती है। तो पालमपुर के एक छोटे से कोने में, छोटे से भाग में गन्ने की खेती भी कर रहे हैं। गन्ने की फसल पर अगर बात करें तो ये फसल कितना समय लेती है? बारह माह का फसल लेती है। बारह माह मतलब क्या हो गया? एक साल का। तो साल में एक बार कटाई इसकी होती है और अपने कच्चे माल के रूप में या गुड़ के रूप में इसे शाहपुर के व्यापारियों को बेचते हैं। या तो गन्ना कच्चा चला जाएगा तो कच्चा चला के शुगर मिल में चला जाएगा, चीनी उद्योग में, तो वहां पर उपयोग में आ जाएगा, या फिर गुड़ बनाकर हम बेच देंगे। अभी अपन बात करेंगे गुड़ कैसे बनाते हैं, क्या होता है, ये सारी बात हम यहां पर करने वाले हैं। अब बात करेंगे पालमपुर में किसान तीन अलग अलग फसलें उगाते हैं। कैसे उगाते हैं? तीन अलग अलग पर हमने बात करी थी तो आपको याद होगा कि हम कौन सी अलग अलग पर बात कर रहे हैं। तो देखो ये तीन फसलों की बात की थी, अभी आपको बताया था, रबी, खरीफ और जायद। तो ये तीन फसलें कैसे, अब चूंकि खरीफ की फसल तो मानसून के साथ हो रही है, मानसून का मतलब वर्षा आ गई तो वर्षा चूंकि खेती के लिए सिंचाई बहुत आवश्यक चीज है, सिंचाई की आवश्यकता है, तो खरीफ में तो सिंचाई कहां से होगी, भगवान ने पानी दे दिया तो गिर गया। रबी ठीक है, ठंडी का टाइम है, पानी का ये कैसे करते होंगे, जायद इतनी गर्मी में बोले लोगों को तो पानी मिलता नहीं, आप खेती की बात कर रहे हो। तो ये तीन फसलें वहां पर जो आप देख रहे हैं, यहाँ पर पालमपुर किसान क्या कर रहे हैं, तीन फसलें उगाना उन्होंने स्टार्ट कर दिया है, या तीन फसलें वो उगाते हैं। तो ये बात क्लियर हुई, तीन फसलें कौन सी, रबी, खरीफ और जायद की, मतलब खेत खाली नहीं छोड़ते हैं, खेत पर खूब पैदावार ले रहे हैं। अगर ये तीनों फसलों में हम देखें तो ये तीनों फसलें क्यों हो पा रही हैं, सिंचाई व्यवस्था के कारण हो पा रही हैं। तो सिंचाई व्यवस्था पहले कैसी थी और अभी कैसे है, क्यों इतना तेज हो गया है कि पहले आ, तीन फसलें नहीं ले पा रहे थे, अब आजकल तीन फसलें ले पा रहे हैं। तो पहले जो सिंचाई होती थी वो रहट द्वारा होती थी। रहट का मतलब क्या है, ये देख पा रहे हैं ना, ये डिब्बे डिब्बे बना देते हैं, देखो अभी ये जीआईएफ लगी है, ये आप देखना ये डिब्बे डिब्बे लगे, ये बैल से ऐसे घुमाते हैं, ये बैल ऐसा घूम रहा है और ये डिब्बे कुएं से भर कर आ रहे हैं, पानी गिर रहा है, ये पानी फिर इसमें आ रहा है, फिर इससे ये ऐसे निकल रहा है और फिर कहाँ जा रहा है, हमारे खेत में जाता है।
आजकल क्या हो गया, अब उसमें एक आदमी लग रहा है, बैल घुमा रहा है, अब क्या है, बटन दबाया, मोटर चालू, पानी चालू। तो ये सिंचाई की व्यवस्था हो गई, बहुत गहरे से पानी निकाल लेते हैं। इस कारण से क्या हो गया कि अब आप गर्मी में भी खेती कर पाते हैं ना, सिंचाई में नलकूप है ना, और सरकार के द्वारा भी नलकूप के लिए, ट्यूबवेल के लिए कुछ स्पेशल स्कीम्स निकाली जाती हैं, सरकार के द्वारा कुछ लोगों को बांटे भी जाते हैं। तो इन सब बातों से क्या हो गया कि लोग इस तरफ ज्यादा जाने लगे, सिंचाई की व्यवस्था हो गई, ट्यूबवेल लग गए, इससे लोग अब खेत पर तीन फसल लेना स्टार्ट कर दिए। क्लियर। उन्नीस सौ सत्तर के दशक के मध्य तक 200 हेक्टेयर पर सिंचाई होने लगी थी, है ना। तो आप देख रहे हैं सिंचित एरिया बढ़ गया। सिंचित एरिया क्या हो गया, मतलब जो सिंचित एरिया है वो धीरे धीरे बढ़ने लगा है कि आपने देखा यहां पर कि 200 हेक्टेयर के आसपास सिंचाई यहां पर होने लगती है, तब हो जाता है। भारत में सभी गांवों में ऐसी उच्च स्तरीय सिंचाई व्यवस्था नहीं है। कैसी उच्च स्तरीय, जैसी पालमपुर में है ट्यूबवेल के माध्यम से, क्यों नहीं है, इसके पीछे कारण है ना। और ये कहां पर है, सिर्फ ये कहां पर आपको देखने को मिलेगी, तो नदी मैदानों के अतिरिक्त है ना। ये आप कहां देख पाते हैं, इस प्रकार की नदी मैदानों के अतिरिक्त तटीय क्षेत्रों में आपको ये अच्छी सिंचाई देखने को मिलेगी। इसके अतिरिक्त आप नहीं देख पाएंगे, इसके अतिरिक्त आपको देखने को नहीं मिलेगी। अगर हम बात करते हैं पठारी क्षेत्रों में, दक्षिण के पठार के मामले में, राजस्थान वाले इलाके में, सूखे इलाके में, वहां वर्षा ही कम होती है, जमीन इतनी कड़क है कि कहीं भी आप ट्यूबवेल नहीं लगा सकते, कुछ भी नहीं कर पाते, पानी नहीं है, तो वहां पर सिंचाई की व्यवस्था क्या है, अपेक्षाकृत कम है, या जो मैदानी भाग है या तटीय भाग है उनकी तुलना में कम है। तो कम सिंचित एरिया कौन सा, पठारी क्षेत्र और दक्षिण, जैसे आप देख पा रहे हैं ये क्या है, कम सिंचित एरिया बेचारे लगे हैं, ये देख पा रहे हैं कम सिंचित एरिया, तो ये कम सिंचित एरिया कहलाता है। भारत में आज भी कुल कृषि का 40% से भी कम क्षेत्र ही सिंचित है। मतलब भारत में जितनी खेती होती है ना, उतनी खेती में केवल चार प्रतिशत, चालीस प्रतिशत ऐसा है जो सिंचित है। साठ प्रतिशत आज भी कैसा है, असिंचित, मतलब वहां पर कोई साधन नहीं है पानी का, प्रकृति के पानी के ऊपर वो लोग निर्भर करते हैं, वर्षा पर वो निर्भर करते हैं। अब चूंकि हमारे टॉपिक का नाम है जिसको हम कहते हैं कि भाई पैदावार बहुत बढ़ानी है, तो पैदावार बहुत बढ़ाने के लिए हमने यहां पर बात कर ली सिंचाई, तो हमने एक सिंचाई दुरुस्त हो गई, क्या, बिजली के माध्यम से अब सिंचाई होने लगी, नलकूप लग गए, तो इससे क्या हो गई, पैदावार बढ़ने लगी। और हमने देखा यहाँ के किसान लगभग अधिशेष भी बेचने लगे, तीन फसलें भी उगाने लगे, वो हमने बात कर ली। अब क्या होगा यहाँ पर, और अब देखें यहाँ पर कि अब बात करेंगे हम बहुविध फसल के बारे में। बहुविध फसल प्रणाली क्या कहलाती है, तो इस पर हम चर्चा करेंगे। एक वर्ष में किसी भूमि पर एक से ज्यादा फसल पैदा करने को बहुविध कहते हैं। मतलब आप देखें, अभी अपन यहां एक बात कर लेते हैं, क्या बात कर लेते हैं, हम एक खेत बना लेते हैं, मिट्टी होती है काली, ये हमारा एक खेत बन गया, ठीक है। इस पर हम जुताई कर देते हैं, कर दे जुताई, इस तरीके से होती है ना जुताई, ये जुताई कर दी अपन ने।
ऐसी तो ना खेत पर जुताई पंक्ति में करते ना ऐसे जुताई, ये बैल लेकर गए अपन, हल चलाते चले गए, इस तरफ चले गए, फिर इस तरफ चले गए, फिर इस तरफ से फिर ऐसे आ गए, फिर ऐसे चले गए, ये जुताई हो गई। अब जुताई हो गई तो इस पर हम कुछ फल लगा, पेड़ लगा देते हैं। ये पेड़ लगा दिए अपन ने, ऐसे हरे हरे लगते ना पेड़, जहां पर जुताई करेंगे यहीं पर बीज डालेंगे, बाद में बुवाई कर देंगे, तो ये क्या हो गए आपके पेड़ लग जाते हैं इस तरीके के कुछ। अब मतलब ये है कि ये तो जुताई करी आपने एक बार, बुवाई करी एक बार, आपने फसल उगाई एक बार, और आपके पास साल के कितने महीने हैं? साल के बारह माह हैं आपके पास, और इन बारह माह में आपने ये एक फसल ली है। एक फसल का मतलब क्या होगा? एक विधि, एक ही फसल। अब इस खेत के ऊपर आप क्या करेंगे, दो तीन फसल ले लेंगे। दो तीन फसल ले ली तो आपने क्या ज्यादा फसल ली, ज्यादा ली है तो क्या हो जाएगा, बहु। इसी कारण से इसको क्या कहते हैं, बहुविध फसल कहते हैं। मतलब आपने इस खेत के ऊपर खरीफ की फसल ले ली, मानसून के साथ बो दिया, फिर अपने पास ट्यूबवेल था, यहां पर कुआं था तो हमने रबी की फसल भी ले ली, और हमारे कुएं में पानी अच्छा था तो हमने जायद की फसल ले ली। क्लियर? तो ये क्या हो रहा है, हमने तीन चार फसलें, तीन खेती कर ली एक खेत के ऊपर, एक ही खेत के ऊपर हमने दो तीन फसलें उगा ली, तो इसको क्या कहते हैं, बहुविध कहा जाता है। क्लियर बात कि एक ही वर्ष के अंदर किसी भूमि के टुकड़े पर एक से ज्यादा फसलें पैदा कर लेना, उसको हम क्या कहते हैं, बहुविध कहते हैं। जैसे आप देखें यहां पर, हम उदाहरण के तौर पर देखें, सबसे पहले लगाया हमने बाजरा। बाजरा कब लगाते हैं? मानसून के साथ लगता है। फिर हमने लगाया गेहूं। गेहूं कब लगता है? तो गेहूं आप देखते होंगे ठंडी में लगता है। फिर अक्टूबर दिसंबर का समय आ गया तो हमने क्या लगा लिया यहां पर, आलू। और कुछ खेत खाली पड़े थे तो हमने कभी इस पर गन्ना लगा दिया साल भर। तो ये आप देखें, ये दो तीन फसलें तो आप आसानी से एक बार में एक खेत पर ले सकते हैं। तो क्या हो जाएगा, बहुविध सिस्टम कहला जाएगा। ये क्या होता है, ये उपज बढ़ाने का सामान्य तरीका है। मान लीजिए कि अभी आप जो जिस खेत पर बात कर रहे थे, इस खेत पर आप अगर हम बात करें, केवल दो फसल की बात करते हैं कि आप खरीफ की खेती कर रहे हैं और आप रबी की खेती कर रहे हैं। अगर आप खरीफ की खेती करते हैं और आपने कोई भी फसल लगाई है और 20 क्विंटल के आसपास वो हुई है, और उसके बाद आप शांत बैठ कर एक फसल करते हैं। अगर पानी का साधन है तो 20 क्विंटल ये हुई है और रबी की फसल करवा ली तो आपने 20 क्विंटल ये, ये पैदा कर ली। ठीक, 20 क्विंटल क्या पैदा कर लिया, गेहूं पैदा कर लिया यहां पर। तो क्या हुआ, उत्पादन बढ़ा कि घटा? जितने बार खेती करेंगे उतने बार उत्पादन बढ़ेगा। अभी एक खेत पर साल भर में आप खरीफ की फसल करते थे तो मान लो हो सकता कि आपको पैदावार अच्छी दे 25 क्विंटल तक हो जाए।
लेकिन दो बार फसल पैदा करने से अब आप देख रहे हैं कि खरीफ में 25 क्विंटल मिल गया, रबी में 20 क्विंटल मिल गया। तो क्या हुआ, पैदावार बढ़ी कि घटी? तो पैदावार बढ़ी। तो क्या क्या हो गई, पैदावार बढ़ाने की, उपज बढ़ाने की सबसे सामान्य प्रणाली है कि आप खेत पे कम से कम दो फसलें तो लो, तीन फसलें तो लो। पालमपुर में सभी किसान कम से कम दो फसलें लेते हैं। दो फसलें कौन सी लेते होंगे? एक रबी लेते होंगे और एक खरीफ लेते होंगे, है ना। ये दो फसलें तो लेते होंगे तभी तो वो भला हो पा रहा उनका। कई किसान पिछले 15-20 वर्षों से तीसरी फसल के रूप में आलू भी पैदा करने लगे हैं। वो अक्टूबर नवंबर में जो लगाते हैं तो यहां पर क्या करने लगे हैं, आलू की फसल भी बढ़ गई है, तो उनकी क्या हो गई, आमदनी बढ़ना स्टार्ट हो जाती है। अब एक डेटा लेते हैं कि संबंधित वर्षों का जो जुताई क्षेत्र है उसको आप देखते हैं कि बढ़ रहा है कि घट रहा है, आपको समझ में आएगा क्या है। जुताई मिलियन हेक्टेयर में बात की जा रही है, 1950-51 में कितना था ये, 129 मिलियन हेक्टेयर के आसपास है ना। ये डेटा आप देख पा रहे हैं तो टेबल बन गई। नब्बे इक्यानवे में एक सौ सत्तावन, दो हजार एक के आसपास एक सौ छप्पन, दो हजार ग्यारह में भी एक सौ छप्पन, दो हजार बारह में भी एक सौ छप्पन, दो हजार बारह तेरह में एक सौ सत्तावन, दो हजार तेरह चौदह में एक सौ चौवन, दो हजार चौदह पंद्रह में एक सौ पचपन, है ना। ये डेटा आपको देखने को मिला। इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि भाई अच्छे क्षेत्र खेत जो है वो उतना ही है, पैदावार लेकिन हर साल बढ़ रही है। पैदावार पर भी बात करेंगे आगे। तो मतलब क्या है कि पैदावार कैसे बड़ी होगी, तो आप देख रहे हैं पैदावार क्यों, आप इससे क्या समझे, इससे समझे कि जुताई वाला क्षेत्र है वो सीमित है, उसमें ज्यादा बढ़ोतरी घटोतरी होती नहीं है। मतलब अब हमें पैदावार पर फोकस करना पड़ेगा, पैदावार ज्यादा करनी पड़ेगी। इसके लिए आपको बहुविध फसल प्रणाली अपनानी पड़ेगी, आपको एक से ज्यादा फसलें एक खेत पर उगानी पड़ेगी, तो आपका पैदावार बढ़ेगी, आपको फायदा होगा और आपको आमदनी भी ज्यादा होगी। अब हम कुछ फसलों के नाम लिख लेते हैं, कब बोई जाती है, किस महीने में काटी जाती है और सिंचाई का साधन उसके लिए क्या होता है। तो एक फसल पर बात करते हैं, क्या एक फसल आ जाती है जिसको कहते हैं आप गेहूं, है ना। दूसरी फसल जिसको आप कहते हैं क्या, यहां पर हम लिख लेते हैं चावल। तीसरी फसल लिख लेते हैं बाजरा और चौथी फसल लिख लेते हैं आलू। ये फसलों के ऊपर हम बात कर ले रहे हैं। यहां पर वो बोल रहे हैं किस महीने में बोई जाती है, गेहूं कब की फसल है, रबी की, मतलब कब बोलते हैं, अक्टूबर नवंबर में बोलते हैं, है ना। कब बोलते हैं तो लिख दे देंगे कि अक्टूबर नवंबर में बोते हैं। कब काटते हैं तो मार्च में काट लेते हैं, मार्च अप्रैल में काट लेते हैं। सिंचाई किससे होती है, गेहूं से, तो या तो नलकूप से होती है या नहर से होती है, ये सिंचाई के साधन है इसके। चावल जो है वो कब लगाते हैं, तो जुलाई में लगाते हैं, जुलाई अगस्त में लगाते हैं। और कब काटते हैं, सितंबर अक्टूबर में, 100-120 दिन करीब लगता है, तो जुलाई अगस्त सितंबर अक्टूबर, है ना, तो अक्टूबर के आसपास काट लेते हैं, सितंबर अक्टूबर में इसकी कटाई हो जाती है। सिंचाई किससे होती है, तो यहां पर सिंचाई का साधन है वर्षा। बाजरा क्या है, तो बाजरा भी जुलाई में लगा देते हैं, सितंबर अक्टूबर तक उसको काट लेते हैं। सिंचाई का साधन क्या है, वर्षा। आलू को लगाते हैं अक्टूबर में, फिर आप देखते हैं दो तीन महीने में ये अलग कर लेते हैं, तीन चार महीने में, तो अक्टूबर नवंबर दिसंबर तक इसको क्या कर लेते हैं, खाली कर लेते हैं। और यहां पर अब सिंचाई का साधन क्या है, नलकूप, नहर या तालाब। तो ये टेबल आपको इससे क्या समझ में आए, आपको ये पता चले कौन सी फसल कहां होती है, सिंचाई के साधन क्या है। तो आप देख पा रहे हैं कि जब भी ठंडी वाली फसलें कर रहे हैं तो वर्षा पर आधारित नहीं है, मतलब जब भी रबी की फसल करते हैं तो आपको सिंचाई के साधन दुरुस्त करने पड़ेंगे। अगर सिंचाई के साधन दुरुस्त नहीं होंगे तो आप दूसरी और तीसरी फसल नहीं ले पाएंगे। क्लियर बात यहां की। अब उपज बढ़ाने के तरीकों के बारे में हमने बात कर ली थी, जैसे हमने देखा था कि एक बहुविधि फसल प्रणाली हो गई जिसमें एक से ज्यादा फसलें करनी है। दूसरा हम बात करेंगे कि आधुनिक कृषि विधियां, जैसे अलग अलग तरीके की बात करेंगे, कैसे कैसे हम बात करेंगे, तो हम इसके ऊपर बात करने वाले हैं आधुनिक विधियां क्या होंगी। अब उपज क्या कहलाती है, तो उपज के बारे में हम जानते हैं कि किसी भूमि के एक ही टुकड़े में एक ही मौसम पर पैदा की गई फसल को क्या कहते हैं, उसको उपज कहा जाता है, है ना। एक फसल की उपज कहलाती है कि एक ही किसी भूमि के एक टुकड़े पर एक ही मौसम में पैदा की गई फसल को क्या कहते हैं, उपज कहते हैं, जैसे ये उपज रखी हुई है। 1960 के दशक तक प्रारंभिक समय में भारत के कृषि की स्थिति को देखते हैं और फिर हम जो आधुनिक कृषि आती है उस पर बात करेंगे। तो भारत में कृषि की स्थिति क्या है कि पारंपरिक बीजों के, है ना, पारंपरिक बीज मतलब क्या है, पुराने बीजों के हिसाब से जो चले आ रहे हैं उनका उपयोग करते थे। अब इन बीजों की खासियत क्या थी, इनकी खासियत यह थी कि अपेक्षाकृत उपज क्या होगी, कम होगी, सिंचाई भी क्या चाहिए आपको, कम लगनी है, और खाद भी आपके पास जो उर्वरक है खाद को भी आपको ज्यादा नहीं डालना है। क्या डालते हैं, गोबर या दूसरी प्राकृतिक खाद डालेंगे। किसान ये वाली खाद क्यों डाल रहा था, किसान ये खाद डालने के पीछे कारण ये है कि उनके पास ये आसानी से उपलब्ध होता है, खरीदना नहीं पड़ता, कहीं बाजार नहीं जाना पड़ता, किसी के आगे हाथ नहीं फैलाना पड़ता। अपने जानवर है, गोबर इकट्ठा होता गया, खेत में डाल दिया। तो आप देख रहे हैं यहां पर कि उपज कम है, सिंचाई भी कम लग रही है। तो अब एक चीज समझ में आई कि सिंचाई का संबंध हमें समझ में आ रहा है कि उपज के साथ होगा। अगर सिंचाई के साधन दुरुस्त होंगे, अच्छे होंगे, तो आपकी पैदावार भी अच्छी हो जाएगी। फिर खाद पर उसके बाद आएंगे। यहां पर उर्वरक भी कैसे कर रहे हैं, गोबर और दूसरी प्राकृतिक खाद का अपन यहां पर उपयोग कर रहे हैं पैदावार करने के लिए। अब एक चीज आती है जिसको आप कहते हैं हरित क्रांति, 1960 के दशक के अंत तक स्टार्ट होती है। हरित क्रांति क्या है, एकदम से पैदावार ये बढ़ा देगी। इससे क्या होगा, पैदावार बढ़ेगा, किसका बढ़ेगा, खाद्यान्न का, खाद्यान्न का पैदावार बढ़ जाएगा। मतलब क्या है, हरित क्रांति का अधिक उपज देने वाले एच why we, आई मत लिख देना, एच आई वी मत लिख देना, यहां पर H Y V high yield variety है ना, H Y V high yield variety, H Y V बीजों के माध्यम से खेती होती है। मतलब यहां पर उपज बढ़ाने की बात करेंगे, मतलब बीज क्या हो गए, पारंपरिक बीज बदल जाते हैं यहां पर। अब केवल बीज बदलने से क्या होगा, और चीजें भी बदलेंगी। और इस हरित क्रांति में दो फसलों को बड़ा फायदा हुआ है, चावल को और गेहूं को। इस खेत, इसकी खेती ज्यादा होने लगी है, दुनिया भर इस खेती को जानने लगे हैं। हरित क्रांति में देखें, क्रांति के दौरान आधुनिक मशीनों का उपयोग होने लगा, एच why we बीज हाई यील्ड जो वैरायटी है उन बीजों का उपयोग करने लगे, हम कीटनाशक का उपयोग करने लगे, हम पानी के लिए सिंचाई के लिए नहरों का उपयोग करने लगे, लाइट का माध्यम का उपयोग होने लगा सिंचाई के लिए, नहरें बनने लगी, पंप सेट का उपयोग करने लगे, डीजल इंजन से सिंचाई करने लगे और खाद का उपयोग करने लगे। ये क्या है, खाद का उपयोग हो गया, कीटनाशक हो गया, इन सब चीजों का उपयोग करना। अब ये क्या है, इनको एक एक करके हम देख लेते हैं। यहां पर मैं यहां पर लिख लेता हूं क्या है, या आगे आएगा अभी तो हम बात करें। खाद क्या है, उत्पादन बढ़ाने के लिए। कीटनाशक क्या है, ताकि इसमें कीड़े न लगे, उनका नाश हो जाए। और ये विभिन्न सिंचाई के साधन है जिनका हम उपयोग कर पाए। ये मशीनें हैं जिनसे जुताई कटाई का काम तेजी से हो सके, जैसे ट्रैक्टर, थ्रेसर है ना, हार्वेस्टर, इन सबसे कटाई जुताई के काम में हम उपयोग करते हैं। अलग अलग ट्रैक्टर का कट, जुताई में, हार्वेस्टर कटाई में ऐसे उपयोग करते हैं। जमीन के उसी टुकड़े से पहले की अपेक्षा अब क्या होने लगा, अधिक अनाज पैदा होने लगा या अधिक मात्रा में पैदावार होने लगी। क्या हो गया, क्योंकि एक तो एच I we बीज आ गए, एच I we बीज के साथ खाद आ गया, रासायनिक खाद का उपयोग होने लगा और कीटनाशक आ गए, है ना, कीटनाशक का उपयोग करने लगे। साथ ही साथ क्या होने लगा यहां पर कि सिंचाई के साधन भी दुरुस्त होने लगे। ठीक, तो इस माध्यम से क्या हो गया कि भाई अधिक मात्रा में अब उपज होने लगी। अधिक उपज मतलब क्या है, केवल अति उपज वाले बीजों के माध्यम से नहीं हो रही थी उपज, है ना। इसमें क्या है, सिंचाई के साधन, मतलब आप सिंचाई को नजरअंदाज नहीं कर सकते। इसमें रासायनिक खाद का उपयोग किया गया, कीटनाशकों का भी उपयोग किया गया, इन सब के माध्यम से ही आपकी पैदावार बढ़ पाई है। मतलब हम क्या कहें कि ये चार चीजों के संयोजन से, मतलब क्या कहते हैं यहां पर कि अधिक पैदावार का मतलब क्या हो गया, अधिक पैदावार का मतलब क्या हो गया, अधिक पैदावार का मतलब हो जाता है कि ये चार पांच चीजों का संयोजन। किसका, एक तो एच why we बीज, जिसको आप क्या कहते हैं, संकर बीज या हाई यील्ड वैरायटी, दूसरा रासायनिक खाद, तीसरा कीटनाशक और चौथा सिंचाई के साधन। इन सब बातों को जैसे ही आप देखते हैं यहां पर तो आप पाएंगे कि इनके माध्यम से ना, इन सब चीजों के माध्यम से, है ना, इन सब बातों के माध्यम से इनका जब आपने समायोजन कर लिया सही तरीके से, इनका आपने समायोजन कर लिया सही तरीके से, तभी तो हो पाया इनके समायोजन से, है ना।
नहीं तो नहीं हो पाता। बीज मिल गए, अच्छी पैदावार देने वाले बीज मिल गए, इनकी क्षमता अच्छी थी। और रासायनिक खाद का उपयोग क्यों किया? तो रासायनिक खाद क्या है कि जमीन में जैसे पानी लगता है तो घुल जाता है, घुलते ही पौधे को मिल जाता है, पौधे को मिलता है तो उसकी तरक्की तुरंत हो जाती है, मतलब उसकी ग्रोथ हो जाती है। तो ये हो गया। कीटनाशक, कीट पतंगे पेड़ों को ना खा सके तो एक स्प्रे कर देते हैं पेड़ों के ऊपर ताकि वो मर जाए। और सिंचाई के साधन जैसे बिजली आ गई, डीजल आ गया, डीजल पंप आ गए, नहर बन गई, इन सबसे भी सिंचाई का भी संबंध पैदावार बढ़ाने में है। तो ये कर लिया। भारत में अगर आप देखें कि ये वाली चीज जो हरित क्रांति है वो कहां पर हो पाई है, तो भारत के नक्शे में आप देखते हैं कि एक राज्य है पंजाब, दूसरा हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और उत्तरी राजस्थान है ना, ये वाले इलाकों में आप देखेंगे कि वहां पर किसानों ने खेती के आधुनिक तरीकों को सबसे पहले प्रयोग में लिया। मतलब हरित क्रांति सबसे पहले कहां पर आई, तो पंजाब, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश और उत्तरी राजस्थान के अंदर आपको ज्यादातर देखने को मिलेगी हरित क्रांति। भारत में पंजाब, हरियाणा ये वाले जो राज्य थे इनने सबसे पहले प्रयोग किया था। क्यों, अब ये कैसे कर पाए थे, तो यहां देखिए कि अब सिंचाई के लिए यहां पर नलकूप लग गए, एचआईवी बीजों का उपयोग कर लिया, रासायनिक उर्वरक और कीटनाशक इनका उपयोग कर लिया, इनके प्रयोग से इनका उत्पादन बढ़ जाता है। देखो अब ये जो हम बात कर रहे हैं यहां पर कि नलकूप मतलब क्या हो गया कि अब ये आसान हो गया, एक दो दिन के अंदर, दो दिन के अंदर सिंचाई व्यवस्था चालू हो जाती है। बोरिंग मशीन बुलवाई, ट्यूबवेल लगवाया, सिंचाई चालू। एचआईवी बीज मतलब इनकी क्षमता ज्यादा होती है, पैदावार मतलब प्रति पौधा पैदावार बढ़ता है इनसे। हर एक पौधे में जो जैसे अभी मान लीजिए गेहूं की बाली आपने देखी होगी कुछ इस तरीके से होती है ना, बाली ऐसे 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 लगा रहता है। तो अगर पारंपरिक बीज से एक बाली से दस दाने पैदा हो रहे थे तो एचआईवी से करीब पच्चीस और तीस हो रहे हैं। रासायनिक उर्वरक ये घुल जाते हैं पानी के साथ और घुलकर पौधे की ग्रोथ करने में मदद करते हैं। कीटनाशक ताकि अलग अलग कीट लग के पौधे की ग्रोथ को नुकसान ना हो तो हम स्प्रे करके इनका भी उपयोग करते हैं ताकि हमारे पौधे की ग्रोथ रुके ना। जुताई कटाई के काम को तेज करने के लिए हमने ट्रैक्टर और मशीनें खरीदी, है ना, इन सब की खरीदी की। क्यों? ताकि ट्रैक्टर से क्या होगा, ट्रैक्टर से आप देख पा रहे हैं कि जुताई बहुत तेजी से हो जाएगी, ट्रैक्टर जुताई बहुत तेजी से हो जाएगी, बुवाई बहुत तेजी से हो जाएगी। और दूसरा क्या किया कि और कुछ मशीनें खरीदी, जैसे हमने डीजल पंप खरीद लिया सिंचाई के लिए, हमने कटाई के लिए कोई थ्रेसर खरीद लिया, हमने वो रीपर बाइंडर खरीद लिया, हमने हार्वेस्टर खरीद लिया, तो कटाई का काम भी तेजी से हो जाएगा। तो तेजी आएगी इससे, इससे आप मौसम की मार से भी बच पाएंगे, तेजी से काम कर पाएंगे। उन्हें इससे क्या हुआ कि गेहूं में ज्यादा पैदावार हुई। देखो मशीन खरीदी आपने, ट्रैक्टर लिया, मशीन में आपने मान लीजिए कि एक डीजल पंप ले लिया सिंचाई के लिए, या आपने एक ट्यूबवेल ले लिया, मशीन ही है ना ये। कटाई के लिए आपने हार्वेस्टर ले लिया, या आपने कुछ भी ले लिया यहां पर, मतलब कटाई का कोई साधन, तो क्या होगा, जल्दी जुताई कर दी, जल्दी बुवाई कर दी। पानी का टाइम आया डीजल पंप या ट्यूबवेल के माध्यम से सिंचाई कर दी। कटाई का टाइम आया तो हार्वेस्टर निकाला, या, या अपन या अपन ने अपना रीपर बाइंडर निकाला, तुरंत काट के अलग कर दिया, रीपर के माध्यम से काट दिया। तो मजदूरों की आवश्यकता कम, मशीनें ज्यादा आ जाएंगी यहां पर, तो तेजी से काम हो पाएगा।
पालमपुर में परंपरागत बीजों से गेहूं की उपज 1300 किलोग्राम प्रति हेक्टेयर थी। ये कब की? पारंपरिक बीजों से। लेकिन जब एच why we बीज आ गए, जिसको आप हाई यील्ड वैरायटी कहते हैं, तो आप देखो लगभग दुगनी हो गई, लगभग तिगने के आसपास पहुंच रहे हैं, तेरह तीन उनतालीस और बत्तीस सौ किलोग्राम प्रति हेक्टेयर तक पहुंच जाती है। तो आप समझ पा रहे हैं कि उत्पादन तो बढ़ा है, लेकिन केवल आप H I B, H Y B बीज है ना, एच आई बी मत कह देना, कभी बीमारी होती है ये। और अपन बात किसकी कर रहे हैं? अपन बात कर रहे हैं एच why we के बारे में ना, तो ये नहीं कहना है कभी नहीं। एच why we बीजों के माध्यम से नहीं हुई है, सिंचाई के साधन तगड़े हुए हैं, खाद आया है, कीटनाशक आया है, मशीनरी आई है, इन सब के माध्यम से ही उत्पादन आपका बढ़ पाया है। अब इनसे लाभ क्या हुआ? तो लाभ यह हुआ कि गेहूं का उत्पादन में अधिक वृद्धि हो गई। गेहूं के उत्पादन में अधिक वृद्धि होगी तो मतलब किसानों को क्या मिलेगा? किसानों को अधिशेष अलग मिलेगा। अधिशेष क्या होगा? अधिक होगा। अधिशेष का मतलब समझते हैं ना कि अपनी जरूरत की चीजों को पूरा करने के बाद जिस फसल को वो बेच सकते हैं वो अधिशेष कहलाती है, जिससे अगली फसल की लागत की तैयारी कर सकें, कोई मशीन खरीदना है तो उसकी तैयारी कर सकें, उन्हें कहीं से कर्जा ना लेना पड़े। तो किसानों के पास बाजार में बेचने के लिए अब अधिशेष गेहूं की काफी मात्रा थी। इससे किसानों क्या हुई? इससे हम क्या कहते हैं, किसानों की अधिशेष अधिक होगा तो किसानों की क्या होगी? आय बढ़ेगी। तो किसानों को फायदा होना स्टार्ट हो गया, किसानों की आय बढ़ना यहां से स्टार्ट हो गई, उनने, उनने तकनीकी को अपनाना स्टार्ट कर दिया। अब कुछ एक बात पर चर्चा करते हैं, हम डिस्कस करते हैं कि जैसे बहुविध फसल प्रणाली में और खेती की आधुनिक विधियों में क्या अंतर है। तो बहुविध फसल प्रणाली में क्या बोलेंगे भाई, इसमें पारंपरिक बीजों का उपयोग करते थे जिस पर उत्पादन कम होता था और सिंचाई की आवश्यकता कम होती थी। आधुनिक बीजों में पारंपरिक बीजों की तुलना में या आधुनिक खेती में पारंपरिक बीजों की तुलना में या पारंपरिक कृषि की तुलना में उत्पादन अधिक होता है, लेकिन इसमें सिंचाई की आवश्यकता भी अधिक होती है। अब हम कुछ बात करेंगे भारत में हरित क्रांति के बाद गेहूं और दाल के उत्पादन को देखेंगे। यहां पर एक टेबल है हमारे पास जिसमें दिखाया गया है, उसमें हम बात करेंगे। फिर ये आपको करना है, आरेख बनाकर आप देखें, मतलब आप एक टेबल फॉर्म में बनाकर देखें, ये आपके काम होंगे। आधुनिक कृषि वृद्धियों को अपनाने वाले किसानों के लिए आवश्यक कार्यशील पूंजी क्या है? तो हमने अभी कार्यशील पूंजी के लास्ट टाइम बात की थी कि कार्यशील पूंजी क्या हो जाएगी यहां पर, तो उनके लिए मशीन हो जाएगी और पैसा हो जाएगी, यही तो कार्यशील पूंजी है ना। मशीन चाहिए और पैसा, ये इनके लिए कार्यशील पूंजी हो जाएगी। पहले की तुलना में कृषि की आधुनिक विधियों के लिए किसानों को अधिक नकद की जरूरत पड़ती है। क्यों क्यों पड़ती है? क्योंकि ये मशीनें जो है वो कैसे आएंगी? पैसे से आएंगी। ये मशीनें खरीदनी है तो इसमें पैसे की आवश्यकता है, इस कारण से उनको नगद आ, नगद की आवश्यकता अधिक होती है, कैश की आवश्यकता अधिक होती है। क्लियर बात?
अब टेबल देखो आप, दाल और गेहूं का उत्पादन लिखा गया है करोड़ टन में। उन्नीस सौ छप्पन छियासठ से पैंसठ छियासठ में दाल 10 टन थी, गेहूं भी 10 टन था, लगभग बराबर। अगले कुछ साल बाद सत्तर इकहत्तर में दालों का उत्पादन 12 और गेहूं डबल हो गया, लगभग 24। फिर आप देखें अस्सी इक्यासी में दालों का उत्पादन उतना ही रहा और गेहूं का उत्पादन लगभग 36 हो गया। नब्बे इक्यानवे में देखें गेहूं का उत्पादन करीब दो तीन एक आध दो परसेंट से बढ़ा, आप देखें फिर ये फिर बढ़ गया, लगभग डबल के आसपास आ गया, है ना। डबल ना कहें तो कम से कम इसकी तुलना में देखें तो आप देख सकते हैं कि कितना बढ़ गया। फिर यहां पर दालों का उत्पादन फिर घट गया 11 के आसपास, यहां पर गेहूं का उत्पादन फिर बढ़ गया। 2010-11 में दालों का उत्पादन 18 क्विंटल, तो यहां पर आप देख पा रहे हैं गेहूं का उत्पादन 87 क्विंटल। 12-13 में दालों का उत्पादन 18 क्विंटल और गेहूं का उत्पादन चौरानवे। तेरह चौदह के अंदर देखें तो 19 क्विंटल और गेहूं छियानवे। चौदह पंद्रह में देखें तो 17 क्विंटल, गेहूं 87। पंद्रह सोलह में दाल का उत्पादन 17 क्विंटल तो गेहूं का उत्पादन 94। दो हजार सोलह सत्रह में दालों का उत्पादन दो तेईस क्विंटल तो ये निन्यानवे। दो हजार सत्रह अठारह में आप देख पा रहे हैं तो यहां पर देखिए दालों का उत्पादन 24 क्विंटल तो ये संतानवे। तो इसका मतलब क्या हुआ, तो इसका मतलब आप ये कहेंगे कि इसका मतलब ये हो जाता है, है ना, कि हरित क्रांति से जो फायदा हुआ है ना, हरित क्रांति से किसको फायदा हुआ है, गेहूं को ज्यादा फायदा हुआ है। यहां पर आप देख रहे हैं कि लगभग डबल हो गया, फिर इसका भी लगभग या इसकी तुलना में ट्रिपल हो गया। आप यहां पर देखें तो फिर लगभग डेढ़ गुना के आसपास बढ़ गया, फिर यहां पर देखें लगभग डेढ़ गुना बढ़ गया, फिर कुछ बढ़ गया दस पंद्रह परसेंट के आसपास। तो गेहूं के उत्पादन में आप ज्यादा तेजी से वृद्धि देख पाते हैं, जबकि दाल के उत्पादन में उतनी वृद्धि नहीं हुई। दाल के उत्पादन में वृद्धि कब हुई है, तो लास्ट के सत्रह अठारह है ना, या चौदह पंद्रह से हम बात करें, खास तौर से सत्रह अठारह के बाद दालों में वृद्धि हम देख पा रहे हैं तेईस चौबीस के आसपास। लेकिन उसकी तुलना में गेहूं में अत्यधिक उत्पादन या गेहूं का उत्पादन भारत में ज्यादा हो जाता है या बढ़ जाता है। तो ये बातें हमने सारी देखी कि भाई उसी भूमि से पैदावार कैसी करेंगे। तो हमने देखा कि आप परंपरागत बीजों को छोड़कर अत्याधुनिक बीजों को अपनाकर सिंचाई की व्यवस्था को दुरुस्त कर कर और कई सारी चीजें देखी, टेबल फॉर्म में भी समझा। हरित क्रांति आई तो उसका भी कॉन्सेप्ट देखा कि हम उत्पादन बढ़ा सकते हैं, उसके तरीके हमने यहां पर देख लिए। मैग्नेट ब्रेन्स आपके लिए बिल्कुल फ्री कंटेंट उपलब्ध कराता है, आपको किसी प्रकार का कोई पेमेंट नहीं करना है। देखिए मैग्नेट ब्रेन पर आप देख सकते हैं कि हमारी वेबसाइट है, वेबसाइट के यूट्यूब चैनल के माध्यम से आप देख सकते हैं यहाँ पर कि यूट्यूब पर आप देखेंगे। फिर आप हमारे वेबसाइट का उपयोग कर सकते हैं, ये वेबसाइट है, और आप हमारे ऐप का उपयोग कर सकते हैं। मतलब मैग्नेट ब्रेन्स आपको फ्री एजुकेशन ऐप के माध्यम से, वेबसाइट के माध्यम से, यूट्यूब के माध्यम से बिल्कुल निःशुल्क उपलब्ध कराता है और हाई क्वालिटी एजुकेशन होती है, आपको एक भी रुपए नहीं देना और क्वालिटी से कोई कंप्रोमाइज यहां नहीं होता। हमारे बहुत सारे कोर्सेज चलते हैं, ये कोर्स आप देख पा रहे हैं। यहाँ पर हम सीबीएसई, हिंदी, इंग्लिश मीडियम और डिफरेंट बोर्ड भी कवर करते हैं, अलग अलग राज्यों के बोर्ड भी कवर करते हैं।
NTSC, Olympiad, CUET, IIT JEE, NEET, UP board, Bihar board, spoken, bank insurance, RRB, SSC, UPSC, JAP cap, ये सारे कोर्स बिल्कुल फ्री है। यहां पर आपको एक भी पर, एक भी रुपए की बात नहीं करनी है, बिल्कुल हंड्रेड परसेंट फ्री है। कोई कूपन कोड नहीं, कोई वाई नाउ नहीं, कुछ नहीं। आप हमसे जुड़ सकते हैं हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के माध्यम से, यूट्यूब पर, फेसबुक पर, इंस्टा पर, ट्विटर पर और टेलीग्राम पर। हमारा सब जगह आप सभी जगह आप सर्च कर सकते हैं मैग्नेट ब्रेन्स, तो मैग्नेट ब्रेन्स के माध्यम से आप वहां पर जुड़ सकते हैं। तो मैग्नेट ब्रेन्स आपको बिल्कुल निःशुल्क शिक्षा उपलब्ध करा रहा है। आप जैसे भी चाहे, चाहे ऐप से कवर करें, चाहे वेबसाइट से कवर करें, चाहे यूट्यूब से कवर करें, सब कुछ फ्री है। कोई पैसा नहीं, कोई कूपन नहीं, कोई आपको बाई परचेज नहीं, कुछ भी नहीं करना। और ऐसा भी नहीं है कि दो चैप्टर पढ़ाए फिर गोलमोल कर दें, आपको सब कुछ सिस्टमेटिक बिल्कुल फ्री में मिलता है, एक रुपए आपको नहीं देना है। तो फिर भैया इतने फ्री के बाद क्या आपकी जिम्मेदारी? तो आपसे हम चाहते हैं कुछ थोड़ा सा प्यार, थोड़ी सी इज्जत, थोड़ा सा सम्मान। वो कैसे देंगे आप? तो आप ये तो जानते हैं कि magnet brains hindi हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों के लिए सातवीं से लेकर बारहवीं तक का सभी बोर्ड का, सभी हिंदी माध्यम के बोर्ड का, चाहे एनसीईआरटी की बुक चलती है, चाहे UP Board, चाहे बिहार बोर्ड, चाहे एमपी बोर्ड, सबका बिल्कुल निःशुल्क में कंटेंट उपलब्ध कराता है। तो हम क्या चाहते हैं कि आप magnet brains hindi चैनल पर जाएं और हमारे वीडियो देखें, हमारे चैनल को तुरंत सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और दोस्तों के साथ खूब शेयर करें। शेयर करेंगे तो सभी को जानकारी होगी, सभी लोग और पढ़ पाएंगे। पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। कमेंट सेक्शन में जाकर आप हमें भी बता सकते हैं कि आपको वीडियो कैसे लगते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के अंदर, तब तक अपना ध्यान रखिए, मस्त रहिए, पढ़ते रहिए। धन्यवाद।